दोस्तो आप सब मेरे मोगाइल के स्क्रीन पर देखेंगे गाइज के यहाँ पर दिखेंगे कि इस अप्लेकिशन से मुझे यहाँ पी पूरे 10 लाग रुपे तक का लोन अमोंट मिल सकता है जिसमें इंस्टेंट, डिसवर्स, सेफ एंड सेक्वर अप्लेकिशन है लो इंटरस अमोंट चाहिए वो भी यहाँ पर दिये जाते हैं अगर आप सब को होम लोन चाहिए वो भी दिया जाता है और परसनल लोन चाहिए वो भी यहाँ पर दिये जाते हैं तो अगर आप सब को गाइस परसनल लोन की जरूरत है और आप सब लोन को लेना चाहते हैं तो इस अप् यहाँ पे search करेंगे housing by rent लिख करके अगर आप सब यहाँ पे search करते हैं तो इसका logo जो है फिलहाल कोछ इस परकार से दिये हुआ है इसी applications को आप लोग को यहाँ पे install करना है install करने के बाद आप सब इसको open करेंगे तो आप सब के सामने नहीं कोछ इस परकार से पे जाएंगे गाईस तो यहाँ पर देखें कि 10 लाख रुपे तक का loan amount यहाँ से लोगों को provide कराया जाते हैं जो की personal loan अगर बात कर लेगा यहाँ पर आप सब को credit line-up की जरुवत है तो वो भी यहाँ पर ले सकते हैं जिसमें credit line-up की बात कर लेगा है तो यहाँ पर आप सब को minimum 20,000 से maximum आप लोगो को 3 लाख तक का credit line-up भी यहाँ से provide कराया जाते हैं अगर मालिए कि आप सब को यहाँ पर pay letter amount की जरुवत है तो आप सब यहाँ पर pay letter amount भी ले सकते हैं जिसमें paperless process होगा flexible repayment होगा no hidden charges होगा और maximum आप लोगों को यहाँ पर maximum आप लोगों को यहाँ पर up to 40 दिन के लिए इस amount को ले सकते हैं आप सब को पता है कि pay letter जो amount होता है वो एक महिना के लिए ही मिलता है लेकिन यहाँ पर आप लोगों को maximum 40 दिन का समय दिया जाएगा जो की बिना कोई charges के आप सब यहाँ पर zero cost लिखा हुआ है zero cost पर आप सब इसको repayment भी कर सकते हैं तो आप सब यहाँ पर जो amount लेना चाहते हैं care rate line up लेना चाहते हैं या personal loan लेना चाहते हैं या pay letter amount लेना चाहते हैं तो हम गज़ यहाँ पे personal loan की बारे में बात करने वाले हैं, जहां से 10 लाग तक का रासी दिये जाते हैं, तो आप सब जाहे गई, तो यहाँ पे अपना EMI को calculate करके भी यहाँ पर देख सकते हैं, अपने हिसाब से amount को यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं, मन्त को भी यहाँ पर देखेंगे, minimum 3 मन्त है, maximum यहाँ पे 60 मन्त का समय दिया गया है, rate of interest को अपने हिसाब से थोड़ा उपर नीचे भी यहाँ पे कर सकते हैं, और उसके बाद आप सब को पूरी details यहाँ पर देखने को मिल जागा, कि आप सब का पर मन्त का EMI कितना आएगा, total interest कितना लगेगा, और उसके बाद यहाँ पर purchasing fish कितना लगेगा, सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जागा, तो आप सब अपना EMI को यहाँ पर calculate कर सकते हैं, तो आप सब दोस्तो यहाँ पर अपलाइ कर सकते हैं, यहाँ पर देखें की बीस लाग रुपया तक का लोण यहाँ से लोगों को provide करा जатे हैं, जो कि यहाँ पर देखेंगे कि कुल 4 step है, पहला step है, feel your detail है, loan offer होगा 20 लाग तक का और उसके बाद इस applications को download करना होगा और उसके बाद 5 मिनित में पैसा bank account में जमा कर दिया जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों आप सब को कुछ details fill करने होंगे, जैसे कि guys सबसे पहले आप सब को full name यहाँ पर fill करना है जो pain card पर नाम है उसी नाम को यहाँ पर fill करेंगे, उसके बाद data birth को यहाँ पर fill करेंगे और उसके बाद mobile number को यहाँ पर डालेंगे, डानले के बाद दोस्तों यह छोटा सा check box से इसमें check mark करेंगे और next वाले पर click करेंगे, तो चलिए हमें इस detail को fill करके next वाले पर click करते हैं तो जैसे ही आप सब यहाँ पर next वाले पर click करेंगे गाईश तो अब आप सब के सामने कुछ इस परकार से page आएगा तो यहाँ पर आप सब को अपना interior 10 digit pen number यहाँ पर fill करना है और उसके बाद यहाँ पर आप सब को employment type को choose करना होगा अगर आप सब मालिए कि sell right person है तो sell right वाले को रखेंगे self employed है तो self employed वाले पर tick रखेंगे monthly income एक month में आप सब कितना कमा लेते हैं अपने हिसाफ से यहाँ पर monthly income को fill करेंगे और उसके बाद यहाँ पर next का option है इस वाले पर आप logo को click करना है तो चलिए हम इस detail को भी यहाँ पर complete करते हैं हम यहाँ पर सभी detail को fill कर लिए है next वाले पर click करेंगे जैसे ही आप सब next वाले पर click करेंगे तो आप सब के mobile number पर एक OTP आएगा उस OTP को आप लोग को यहाँ पर fill करना है और उसके बाद यहाँ पर get cash loan 5 minute अब यहाँ पर क्या करना होगा देखे कि यहाँ पर आज चुका है कि get the app इस application को बता रहा है कि आप जो है download किजिए तो आप सब get the app है इस वाले पर click करेंगे आप सब click करेंगे आप सब को पले इस टोड़ पर redirect करेंगे यहाँ से इस applications को install करेंगे और इसको open करेंगे तो open करने का बाद दोस्तों यहाँ पर आप सब देखेंगे कि हम already यहाँ पर सारा process को complete जो है वो कर चुके हैं यहाँ पर देखेंगे कि हम इस application से देखेंगे आप सब के यहाँ पर 25,000 रुपे का loan जो है हम इस application से ले चुके है जो कि यहाँ पर देखेंगे कि dues in 3 दिन के बाद यहाँ पर payment करना है तो आप सब मेरे mobile के screen पर देखेंगे कि dues in 3 days मतलब कि रह गया है यहाँ पर payment करना है तो बाकी के यहाँ पर details आप सब देखेंगे कि 26 ओ का हमारा EMI बना हुआ है 10 फरवरी को यहाँ पर payment करना है जो कि पहला EMI 10 फरवरी को payment करना है तो 3 दिन यहाँ पर बाकी रह गिया है payment करने में बाकी यहाँ पर 12 मन्त के लिए इस loan को हम यहाँ पर ले चुके है more option माले पर click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक option आप सब को में जाता है माली जै कि अगर आप सब यहाँ पर इस loan को ले लेते हैं और लेने के बाद आप सब चाहते हैं कि आप सब माली जै कि एक सालों के लिए हम loan को लिए हैं और एक महिना बाद ही अगर हम यहाँ पर payment करना चाहते हैं तो वो भी option यहाँ पर रहता है जैसे कि हम 25,000 का loan amount लिये थे एक महिने में अगर हम यहाँ पर payment कर देंगे तो 25,600 955 रुपे ही हमें यहाँ पर payment करना होगा जो कि interest की बात कर ले तो यहाँ पर देखेंगे 695 रुपे ही शिर्फ आप सब को extra लगेगा बाकी यहाँ पर पूरा loan आप सब का close हो जाएगा वैसे हम 12 महिनों में payment करेंगे तो 31,200 का पूरा payment यहाँ पर करना होगा टोटल 25,000 रुपे हमारे bank account में जमा हुआ है 26 का EMI है पहला 12 मंत के लिए हम इस loan को यहाँ पर ले चुके हैं तो सब कुछ यहाँ पर details में दिया गिया है अगर दोस्तों यहाँ पर calendar की बात कर ले तो यहाँ पर आप सब देखेंगे क्या भी कोई भी यहाँ पर EMI payment नहीं हुआ है बाड़ा के बाड़ा EMI जो कि मुझे यहाँ पर फिलाल payment करना है पहला EMI भी यहाँ पर payment नहीं हुआ है जो कि अभी यहाँ पर schedule में लगा हुआ है तीन दिन बाद यहाँ पर automatically हमारे bank account से deduct हो जाएगा transaction में देखेंगे तो no transaction है कि कि कोई भी EMI यहाँ पर payment हुआ ही नहीं है तो अगर आप सब को भी personal loan की जरूरत है तो इस तरीके से आप सब यहाँ पर personal loan को ले सकते हैं तो यह वीडियो आप लोग को कैसा लगा है comment box में ज लीजिएगा साथ ही अगर चैनल पर आप सब नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा